कई जगाओं पर दर्शन सत्संग देने पदा रहे थे चंडीगाड में, लखनव में, भोपाल, रायपुर, चत्तिसगड, कलकत्ता, कलकत्ता में भी अपना आश्रम है, बहुत सुन्दर, बहुत बड़ा आश्रम है वहाँ भी कलकत्ता में इतनी भीड थी कि देखते ही बनती थी, आश्रम में कहीं जगा नहीं थी, बहुत भीड थी कलकत्ता में भी, उदर के सादक सब, गोहाटी तक के सादक कलकत्ता आये थे, गुरु पुनम के निमित दर्शन करने गुरु देव के, कलकत्ता से भी गोहाट बहुत दूर है आसाम गुहाटी के उदर के सादक दूर-दूर से दार्जिलिंग से कहां कहां से आए ते कलकट्ता गुरुते है दर्संदेकर फिर वहां से उडिशा भूनेश्वरा है ने वहां उडिशा के सादकों ने खुब खुब लाब लिया उडिसा के तरफ कई सादक बाहर से गरीब हैं पर दिल के बड़े अमीर हैं उडिसा के श्रद्दा और भक्ती के धन से संपन हैं उडिसा के सादक बहुत भक्ती भाव वाले उडिसा के बक्त फिर वहां के श्रद्धालों को दर्शन देखे वापुजी जारखंड जम्शेदपुर टाटा नगर वहां भी गुरुपुनम के निमित सादक इतनी सारे आये के बात मत पूचो बहुत भीड थी वहां एक ही सत्र था पर वापुजी ने उनकी भावना देखकर शाम का सत्संग भी दिया था फिर जम्शेदपुर से सत्संग पूरा करके गुरुदेव हैद्राबाद आये आंदरप्रदेश वहां भी घजब की भीड थी आंदरप्रदेश के सादक पूरे विशाखा, पत्नम, विजय, वाड़ा और नजाने कहां कहां से आये थी वहां सत्संग पूरा करके महराष्ट आये गुरुदेव पूना आश्रम में संत ज्यानेश्वर हो गए महराष्ट में बड़े उच्छ कोटी के संत और ज्यानेश्वर जी की गुरु भक्ती तो बड़ी वंदनीय है वहां भी सादकों की बहुत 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 भीड़ती पूना में वहां से गुरुदे फिर मुंबई आश्रम रायता, मुंबई शहर से थोड़ा हटके मुंबई में होते हो भी लगे नहीं कि मुंबई माया नगरी में बैठे हैं, ऐसा सुंदर आश्रम एकांत में हैं, वहां भी भक्तों की सादकों की बहुत बीड़ती वहां से फिर गुरुदेव कल रात को दिल्ली पदा रहें, और आज यहां थोड़ी देर के बाद हमको भी गुरुदेव के दर्शन और आश्रवचन का लाब मिलेगा गुरुदेव का यह पावन पर्व केवल हम लोग ही नहीं मनाते यह ब्रह्मांडिय पर्व है गुरुदेव का पर्व तो देव लोग भी देव लोग में आपने गुरु ब्रश्पति जी के पूजन द्वारा उसको मनाते हैं गुरुदेव का यह पावन पर्व बड़ा कल्यानकारी पर्व है गुरुदेव का पावन पर्व है साधन निदी जिस साधक के पास है उसके पास बहर से बले रुप्या नहों मकान खुद का नहों गारी नहों बैंक बैलेंस नहों कुछ नहों पर साधन निदी है तो उसके पास सब कुछ है साधन निदी नहीं बहर से करोडो रुप्या है बैंक बैलेंस है मकान है कई प्रवपर्टी है बहुत सारी साधन निदी नहीं है तो उसके पास कुछ भी नहीं है और साधन निदी में सबसे बड़ी बात है अपने आराध्य में द्रड प्रेम और विश्वास ये बड़ी साधन निदी है आप देखो सत्युग में भक्तु हुए प्रहलाद उनका कितना अपने आराध्य में विश्वास्ता कितना था इतने सारे कष्ट आने के बावजूद भी कष्टों से वे डिगे नहीं बक्ती छोड़ी नहीं उपासना का रास्ता छोड़ा नहीं आजकल कई लोगों का विश्वास तभी तक होता है जब तक उनके काम होते रहें जब तक उनकी मनो कामना पूरी होती रहें तो मनो कामना पूरी होना ये बड़ी बात नहीं है मन से पार जाना बड़ी बात है मनो कामना पूर्ती का ही सुख लेते रहे तो कामना है तो उत्पन होती रहती है मेरा ये काम हो जाए मेरा वो काम हो जाए अरे काम पूरे करते करते जिन्दगी पूरी हो जाएगी ये क्यों नहीं सोचते हैं लोग मेरा ये मनोरत है मेरी ये मनो कामना है जितना लोग समस्या का, पती का पत्नी का, बेटे का, दोस्त का चिंतन करते हैं, उसकी अपेक्षा अगर अचिन्त होकर बैठे तो कितना अच्छा होगा। तो अभी से क्यों नहीं, थोड़ी देर रोज अचिन्त होकर के बैठे, यह साधन निती है, इस से जो संपन है, वही वास्तों में संपदावान है। बाकी सब दरिद्र हैं, धनवन्ता नहीं कोई, कबीर जी के शब्दों में भी। तुलसीदाश जी ने तुलसी कृत्रामेन में लिखा है, नहीं दरिद्र सम दुख जगमा ही, दरिद्रता के समान कोई दुख नहीं, और दरिद्रता इस अर्थ में, जिसके पास साधन निदी नहीं, क्या ले जाएगा साथ में तो, जिसके पास साधन निदी है, वो भागिशाली है, वो ही सचमुच में धनवान है, और साधन निदी में पहली बात अपने आराध्य में अटूट विश्वास प्रेम विश्वास किसी जरूरत से रखेंगे तो वो टिकेगा नहीं कि मेरा काम हो जाएगा मेरा विश्वास है मेरा ये काम हो जाएगा मेरा विश्वास है मेरा ये काम हो जाएगा आराध्य में विश्वास करें तो सबंद जूडने है तू मेरा उनसे सबंद जुडा रहे मैं आख बंद करूँ तो वो ही नजर आए संसार के दुख तो मेरा उनमें विश्वास बढ़ाने की प्रेणा देते हैं कि मेरे सच्चे साथी तो वही है बाकि स्वारत मीत सकल जग माही सपने उप्रभू पर मारत ना है तो अनेक कश्ट आने पर भी प्रहलाद जी की तीन चीजे कम नहीं हुई बदली नहीं एक तो उनका चिंतन नहीं बदला लोगों का चिंतन बदल जाता है कश्टाने पर श्रद्धा श्रद्धा में बदल जाती है बाहर से बले नहों बोले पर अंदर बहुत कुछ बोलते हैं पंडित राम किंकर जी उपाध्याए बड़े उच्च कोटी के महापरुशुए रामायन पर बड़े सुंदर प्रवचन करते थे बड़े वंदनीय संत थे वो एक बार ब्रंदावन गए किसी संत से मिलने के लिए तो उन संत के शिश्चने का हमारा जी मैं दिनबर तो गुरुजी की आग्या मानता हूँ जो गुरु कहते हैं वो हर काम करता हूँ दोड़ दोड़ के करता हूँ ठक जाता हूँ पर फिर भी करता रहता हूँ पर रात को मैं कई बार स्वपना देखता हूँ कि मेरे गुरुजी मेरे को कोई सेवा बता रहे हैं और मैं गुरुजी को मना कर रहा हूँ कि मैं नहीं करूँगा मैं ही दिखता हूँ क्या सारा दिन सेवा करने के लिए मेरे से नहीं होगा तो मेरे को बड़ा दुख होता है कि स्वपने में भी मैं मेरे गुरु जी की बात काटता क्यूं हूँ मैं गुरु को सेवा से मना क्यूं करता हूँ तो उन्हों ने पंदित राम किंकर जी उपाध्याय ने उसको का कि बेटे दिन में जब गुरूची तुझे सेवा बताते हैं तो जरूर तेरे मन में कहीं न केहीं यह आता होगा कि क्या मैं ही हूँ क्या सारा दिन सेवा करने के लिए और कोई नहीं है क्या मेरे कोई हर काम क्यों बताते बोले हाँ गुरु जी आता तो अज मैं बहुत ठक जाता हूँ सेवा करते गरते तो ये भाव जरूर आता है कि मैं ही हूँ क्या खाली सेवा करने के लिए गुरु जी ने का बस वही उस समय तू बोलता नहीं है पर ये भाव तेरे अंदर दबा रहता है तो स्वपने में वो ही उस रूप में तुझे दिखाई देता है बेटे ये सेवा करते समय ये मत सोच के मैं कितनी सेवा करता हूँ ये सोच के हनुमान जी ने कैसी सेवा की थी हम उतनी सेवा कर सकते हैं क्या समुंद्र पार करके हनुमान जी जब लंका में पहुंचे तो बालमिकी रामेन में लिखा है हनुमान जी कहते हैं मैं ऐसे सो समुंद्र पार कर सकता हूँ एक समुंद्र तो क्या मैं सेवा के लिए मेरे राम जी के काज के लिए ऐसे 100 समुंदर पार कर सकता हूँ, खेलते खेलते आजकल तो हम लोग कैसे सेव केंगे 10 गंटे ट्रेन में बैटना पड़े तो बोले हाँ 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 बहुत खग गए 10 गंटे 5 गंटे बस में बैटना पड़े तो अरे 2 दिन मेरे को आराम करना पड़ेगा दवाई खानी पड़ेगी अनमान जी कहते मैं 100 समंदर पार कर सकता हूँ ये तो एक ही है तो ये देखें कि उन्होंने कैसी सेवाईं की है कैसा अपने आराध्यक के प्रती उन्होंने प्रेम और समर्पन का भाव दिखा है तो प्रहलाद जी की तीन चीजें बदली नहीं एक तो उनका चिंतन नहीं बदला दूसरी बात उनकी प्रियता नहीं बदली उनकी अपने इश्ट में अपने प्रभू में प्रियता जों की त्यों बनी रही कश्टाने पर नश्ट नहीं हुई और तीसरी बात उनकी आस्था नहीं बदली न चिंतन बदला न प्रियता बदली न आस्था बदली काश ये तीन चीजें हमारे भी कभी न बदले हो गया कल्यान मुक्ती तो पीछे पीछे आएगी उसकी इच्छा करनी ही नहीं है वो तो मिलने वाली है यह कहां जाएगी बापु जैसे गुरु मिल गए तो मुक्ती तो मिलेगी उसकी इच्छा न करे ये तीन न बदले हमारे भी बस हमारा चिंतन न बदले हमारी सोच लकारात्मक न हो जाए हमारी प्रियता न बदले हमारी आस्था न बदले देखो विश्वास प्रेम अकिकत में देखा जाए तो इसका वरणन शब्दों के द्वारा नहीं किया जा सकता पर फिर भी आपका और मेरा बढ़े उसके लिए हम लोग ये चर्चा करते हैं कि विचार विनिमा है कि हमको इससे लाब होगा हम सादकों कि इससे उन्नती होगा प्रियता न बदले अकिकत में देखा जाए ने तो प्रेम क्षति पूर्ति और निवरति इन तीन से मुक्त है प्रेम में क्षति नहीं होती मीरा का प्रेम देखो क्षति भोगों में होती है इंद्रियों की क्षति में होती है प्रेम में नहीं होती और पूर्ति जिग्यासा की होती है ऐसा नहीं होता कि प्रेम पूरा हो गया बस जिग्यासा की पूर्ति हो ज़िग्यासा का समाधान हो गया उर्ती हो गई प्रेम में नहीं होती है अम्रिश राजा को देखो खुद राजा होते हो भी मंदिर की सफाई खुद करते थे ऐसा नहीं कि नोकर साफ करके रखे और खुद आसन बिचा के बैठ जाए बस खुद मंदिर की सफाई करते थे वहाँ जारू पोचा खुद लगाते थे कि ये मेरे आराध्य का इस्थान है अपने घर में भी एक इस्थान ऐसा रखो उसको रोज पूजा पाठ आरती के द्वारा उस इस्थान को जागृत रखो ताकि वहाँ आप बैठो और जो होना चाहिए वो होने लगे और जिसके न होने का दुख है वो हो जिसके होने का दुख है वो न हो तो प्रेम में क्षती नहीं होती पूर्ती नहीं होती और प्रेम की निवरती नहीं होती निवरती कामनाओं की होती जिसमें प्रेम है अपने सद्गुरु के लिए उसके जीवन में से कामनाओं की निवृत्ति होती जाएगी एक ऐसी हवस्था आएगी निरपेक्षम मुनिम्शान्तम निरवैरम समदर्शनम निरपेक्ष इसको गीता में भी अनव पेक्ष शुचिर्दक्ष कहा निरपेक्षम शुकदेव जी निरपेक्ष जिनक राजा निरपेक्ष स्वामी रामतीर्थ निरपेक्ष मुनिम्शान्तम निरपेक्ष दुराष्टपती भी उनके चरणों में स्वामी रामतीर्थ के चरणों में जुकते निरपेक्ष महापुरुष के दर्शन और निरपेक्ष महापुरुष के सुमिरन से हम भी अपिक्षा रहत हो सकते हुआ वीतराग विशय बाचित्तम हम वीतराग नहों पाएं तो वीतराग सद्गुरु के चिन्तन और सुम्रण से हम वीतराग हो पाएंगे क्योंकि जिसकी याद होगी न याद आयेगी याइनों कहो कि याद रहेगी उसका चिंतन होगा, उसकी चर्चा होगी इसलिए चिंतन सादकों का प्रहलाद प्रेणा देते हैं, बदले नहीं इसी में जीवन की सार्थकता है देखो तीन प्रकार के लोगों को संसार का चिंतन नहीं होता है बाकी के लोगों का होता है तीन, एक वे, जिसने श्रद्धा, आस्था और विश्वास पुरुवक इश्वर को गुरु को अपना मान लिया के एक, वो ही मेरे अपने हैं, बस और संसार में मेरा कोई नहीं है और दिखता है मेरा ठीक व्यवार निभाने के लिए अपना दाइत्व पूरा करने के लिए कहे दो पती, पत्नी, भाई, बहन पर भीतर से मान लेके एक, वो ही मेरे अपने हैं बस बाकि सब तो एक दिन छूट जाएंगे मैं उनी मेरे आराध्य के नाते, मेरे सदगुरू के नाते, मेरे इष्ट के नाते मैं इनको अपना मानू और इनकी भी उन्नती हो मेरे बेटे की, पत्नी की, भाई की, बहन की और मेरी भी उन्नती हो तो एक उनको संसार का चिंतन नहीं होता जिसने आस्था पुर्वक, विश्वास पुर्वक, श्रद्दा पुर्वक अपने सद्गुरु को ही अपना मान लिया बीतर से बाद स्विकार कर लिए और अभी भी हम यह स्विकार कर लेना के हाँ यह बाद सही है बस ये बीज बोद हो, आज नहीं तो कल उगेगा खेतों में डाले हुए बीज उगते हैं जो नश्वर हैं, तो ये तो ये तो शाश्वत हैं ये क्यों नहीं उगेगा, ये अपना काम क्यों नहीं करेगा दूसरे वे, जो निश्काम भाव पूर्वक सेवा खुब करते उनको भी संसार का चिंतन नहीं होता क्योंकि सेवा में वो इतने तल्लीन हो जाते हैं और फिर भाव निश्काम है इतने तल्लीन होते हैं कि उन्हें और कुछ चिंतन नहीं करता मैं देखता हूँ कई सेवादार, एक पार्किंग विभाग के सेवादारियों को ही लो आप सत्संगों में जो दिल्ली के सादक हैं पार्किंग विभाग में सेवा करते मेरे को तो उनके पैर चुने की इच्छा होती है मुझे मौका मिलद मैं उनके पैर चुलू उनको प्रणाम करूँ जो पार्किंग में सेवा करते हैं दूप में खड़े रहते हैं गुरुदेव के दर्शन करने का भी उनको टाइम नहीं मिल पाता है और सत्संग तो सुने कैसे सुनने बेटे तो सेवा में कौन खड़ा रहे हैं उस सेवा में खड़े रहते हैं दूप में भूख, प्यास, सब सह लेते हैं तो निश्काम भावपुर्वक जो सेवा करता है उसको भी संसार का चिंतन नहीं होता है बहुत उची कमाई के धनी हो जाते हैं और तिसरे वे जिन्नोंने गुरु ज्यान के विचार द्वारा श्रवन के बाद मनन की भूमिका में प्रवेश करके देह ध्यास को कम किया है कम करते गए अपने को सजाने समारने का भाव न रहा इन तीन को संसार का चिंतन नहीं होता कितनी उची स्थिति हो गए कितना लाब इसके समान कोई लाब नहीं है यही तो सत्संग है इसको शिवजी लाब कहते है इसको स्रीक्रश्न लाब मानते है नहीं ज्याने न सद्रश्यम पवित्र महीं विद्यतेज इसके समान कोई पवित्र नहीं कर सकता आप एक बात बताओ चलो सत्युग में प्रहलाद हुए त्रेता में शबरी हुई जिसका संसार का चिंतन चुट गया अब आप ये बताओ एक बात कि शबरी ने कौन सी आँख बंद करके समाधी लगाई थी ये सवाल है शबरी ने कहां त्रिबंद प्रानायाम सीखे थे या योग की क्रियाएं सीखी थी या आसन सीखे थे आप सोचो जराए ये विचार नहीं है फिर भी कितने युग बीत गए शबरी जी को हम भुला नहीं पाते है बड़े बड़े संत कोई भुल नहीं पाया है शबरी जी को पर क्या शबरी की गुरु भक्ती थी गुरु ने कह दिया कि राम आएंगे तुझे राम मिलेंगे बस तो शबरी जी रास्ता साफ करती थी कि यहां से मेरे राम आएंगे उनको पैर में कांटे न लगे यहां से मेरे राम के प्यारे साधू संत पंपा सरवर में स्नान करने को जाते उनके पैरों में भी कांटे न लगे और मेरे राम के प्यारे संत यग्य करते हैं उनके यग्य के लिए समीधा में छोड़ कर आओं जंगल से लकणियां चुनती और रिशी मुनी जहां यग्य करते थे चुपके से यग्य कुंड के पास लकणियां छोड़ कर चली जाती थी निश्काम भाव पूर्वक सेवा की शबरी को संजार का चिंतन छुट गया है और इश्वर का चिंतन गहीं छूटा गुरू का सुमिरन नहीं छूटा है यहां तक की भगवान राम आये हैं फिर भी गुरू का चिंतन नहीं छूटा है गुरू का सुमिरन नहीं छूटा है शबरी देखी राम ग्रह आये मुनी के वचन समुजी जियभा है केवल निश्काम भाव पूर्वक सेवा करने से त्रेता युग में हुई शबरी जीव किसका नाम हमें याद है पर युग बीत गए शबरी का नाम भूल नहीं बाते हैं क्या प्रेम है क्या बक्ति है यह हमको प्रेणा देते हैं कि हम भी अपने जीवन में अपना चिंतन अपनी प्रियता अपनी आस्था न बदले संसार है यह जीवन जब तक है तब तक कुछ न कुछ परिस्थितियां तो आती रहेंगी इन परिस्थितियों के कारा हम अपनी बक्ति छोड़ दें जब छोड़ दें हम अपनी सेवा की बावना छोड़ दें नहीं गुरु पूर्णी मा का पर्व हमें यही गुरुता अपने जीवन में लाने का संकेत करता है इस गुरुता को लाएं यह साधन निदी यह जीवन में है तो सब कुछ है यह नहीं तो कुछ भी नहीं है तो अपने आराध्य में पूर्ण विश्वास पूर्ण प्रेम जो करता है और उनके लिए ही करता है ऐसे नहीं कि मैं चिन्ता चली जाएगी और शक्ति आ जाएगी क्योंकि चिन्ता करने वाला अपनी शक्ति बहुत गवाता है बहुत गवाधा उसको पता ही नहीं है इसले तो आप देखो चिन्ता करने वालों को ही शुगर की तकलीफ होते मांसिक तनाव की अधिक्ता से तो रोग होते घातक रोग जो भी हैं वो मानसिक तनाव की अधिक्ता से होते तो निश्चिंत ता से सामर्थ्या आए शक्ति आए और निर्भै ता से शक्ति का सदुप्योग बलका दुरुप्योग नहीं और प्रियता से प्रेम से आनंद बना रहेगा व्यक्ति परेशन कब होता है जब उसकी प्रियता और वस्तुओं में है और वो वस्तुओं न मिली दुखी हो गया प्रियता किसी व्यक्ति में है आ सकती है कि इससे मेरी दोस्ती हो, इससे मेरी बात हो, व्यक्ति में प्रियता है, वो नहीं मिला, बात नहीं होई, दुखी हो गए, जैसे आज कल के कई छोरे छोरियां आत्मत्या कर लेते, मेरी उससे शादी नहीं होई, मैं जैर खा कर मर रही हूँ, हरियाणा में कहीं मैंने जुना, एक लड़की की शादी उसके मन चाहे लड़के से नहीं होई, लड़की मर गई, और दर लड़के ने भी जैर खालिया, मर गए, कि हाईश्वर के द्वारा मिला हुआ जीवन और मुर्खों ने, बस इससे मेरी शादी नहीं होई, मैं आत्मत् सिखता है, काश उनको भी बापुजी का सत्संग मिल पाता, काश उन्हें भी दिख्षा मिली होती, और वो जब तब सुमिरन कर पाते, तो प्रियता ऐसे वस्तु व्यक्ति में नहीं होती, और गुरु का सत्संग मिले फिर भी जब तक व्यक्ति ऐसे सत्गुरु मिलने के ब बाद भी अगर अपना गुरु खुद नहीं बनता है, तो फिर स्री क्रश्न जैसी हस्ती, करण जैसे व्यक्ति को संकेत करती है कि भलाई किसमें है, करण नहीं मानता है, तो क्रश्न जैसी हस्ती से भी करण लाब नहीं उठा पाया, आगे करणा आदमी मुरा नहीं था पर ये एक कमी रहे गई इसलिए भागवत में क्रश्न भगवान को कहना पड़ा आत्मनो गुरुरात्मेईव पुरुशस्य विशिष्यते व्यक्ति को अपना गुरु खुद भी बनना चाहिए तभी उसकी प्रियता वस्तु और व्यक्ति में न रहकर अपने आराध्य में वरुशस्य बहुत जरूरी है सादक कौन है जो असंगता को साधे वो सादक है सादक में ये साद शब्द साद असंगता को साद वो सादक है सादक है सादक है सादक है सादक है झाल झाल